नमस्कार, आप देख रहे हैं NewZ World India. मैं हूं आपके साथ भारती सिंह। नजर डाल लेते हैं खास खबरों पर। दिल्ली के बॉर्डर पर पिछले कई दिनों से किसानों का आंदोलन जारी है। किसानों का कहना है कि चाहे ठंड पड़े या बारिश, जब तक उनकी मांगे पूरी नहीं होती वो वापस नहीं जाएंगे। वहीं किसानों के समर्थन में एक किसान नेता संत बाबा राम ने खुदकुशी कर ली, जिसके बाद किसान कह रहे हैं कि अब तो वह बिना मांग पूरी हुए बिल्कुल नहीं जाने वाले। दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट ने भी आंदोलन से जुड़ी याचिकाओं पर सुनवाई की गई। उधर दिल्ली के चिल्ला बॉर्डर पर किसान यूनियन के लोगों का धरना प्रदर्शन जारी है और पुलिस रोकने पे लगी हुई है। पुलिस किसानों को समझाने की कोशिश कर रही है, लेकिन किसान पुलिस की एक नहीं सुन रहे। किसान यूनियन ने चिल्ला बॉर्डर पर नोएडा से दिल्ली जाने वाले रास्ते को भी बंद करने का ऐलान किया है। दिल्ली हाईकोर्ट ने राजधानी की तमाम सीमाओं पर प्रदर्शन कर रहे किसानों को लेकर डाली गई जनहित याचिका की सुनवाई से इनकार कर दिया है। उच्च न्यायालय ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट इस मामले में पहले ही सुनवाई कर रही है, ऐसे में उसकी सुनवाई करने का कोई मतलब नहीं है। जम्मू कश्मीर के अनंतनाग जिले में सुरक्षा बलों और आतंकियों के बीच मुठभेड़ हुई। इस दौरान घायल अवस्था में एक आतंकवादी को गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस के एक अधिकारी ने बताया कि आतंकियों की मौजूदगी की जानकारी मिलने के बाद ही सुरक्षा बलों ने अनंतनाग जिले में बाबा गुंद खलील इलाके को घेराबंदी की और तलाश अभियान शुरू कर दिया था। इसी दौरान आतंकियों ने सुरक्षा बलों पर फायरिंग करनी शुरू कर दी, जिसके बाद सुरक्षा बलों ने भी जवाबी कार्रवाई की और मुठभेड़ हो गई। मुठभेड़ में एक आतंकी को गिरफ्तार कर लिया गया। उसके पेट में गोली लगी थी, उसे अस्पताल में भर्ती कराया गया। गिरफ्तार किए गए आतंकवादी की पहचान जहीर अब्बास के नाम पर हुई है, जो पुलवामा जिले का रहने वाला है। अयोध्या में बाबरी मस्जिद के स्थान पर बनने वाली मस्जिद का खाका सामने रखा गया और इसकी आधारशिला गणतंत्र दिवस पर रखी जाएगी। मस्जिद निर्माण के लिए बनाए गए ट्रस्ट के एक सदस्य ने इस बात की जानकारी दी। इंडो इस्लामिक कल्चर फाउंडेशन के सचिव अतहर हुसैन के मुताबिक ट्रस्ट ने 26 जनवरी 2021 को अयोध्या मस्जिद की आधारशिला रखने का फैसला किया है, क्योंकि सात दशक पहले इसी दिन हमारा संविधान अस्तित्व में आया था। हमारा संविधान बहुलवाद पर आधारित है, जो कि हमारी मस्जिद परियोजना का मूल मंत्र है। सुन्नी वक्फ बोर्ड ने मस्जिद के निर्माण के लिए छह महीने पहले आईआईसीएफ का गठन किया था। परियोजना के मुख्य वास्तुकार प्रोफेसर एस एम अख्तर ने इसे अंतिम रूप दे दिया है, जिसके बाद आईआईसीएफ ने 19 दिसंबर को मस्जिद परिसर का खाका सार्वजनिक करने का फैसला किया है। इस परिसर में एक मल्टी स्पेशलिटी अस्पताल, एक सामुदायिक रसोई और एक पुस्तकालय होगा। अख्तर के मुताबिक मस्जिद में एक समय में 2000 लोग नमाज अदा कर सकेंगे और इसका ढांचा गोलाकार होगा। पहाड़ों में हुई बर्फबारी के कारण दिल्ली के साथ साथ आसपास के शहर ठंड के आगोश में ठिठुर रहे हैं। चार दिन से लगातार राजधानी दिल्ली में शीतलहर का प्रकोप जारी है। यही कारण है कि यहां न्यूनतम के साथ साथ अधिकतम तापमान में भी गिरावट देखी गई है। मौसम विभाग द्वारा जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार दिल्ली का औसतन न्यूनतम तापमान 4.6 डिग्री रहा, जो कल के पाँच आठ डिग्री से कम है। वहीं बात अगर प्रदूषण की करें तो इसकी हालत संतोषजनक है। बीते कुछ दिनों से दिल्ली की हवा खराब श्रेणी में बनी हुई है। राहत की बात यह है कि 19 दिसंबर के बाद तापमान में बढ़ोतरी होने की संभावना है। बुधवार को एक बार फिर कड़ाके की सर्दी रही। न्यूनतम तापमान सामान्य से तीन डिग्री कम पाँच दशमलव आठ डिग्री और अधिकतम तापमान सामान्य से चार डिग्री कम अठारह दशमलव छह डिग्री दर्ज हुआ। अठारह दिसंबर के बाद तापमान में थोड़ा सुधार होगा। इस दौरान अधिकतम तापमान 21 से 22 डिग्री व न्यूनतम तापमान 6 से 8 डिग्री तक रहने का अनुमान है। एक से दो दिन ठंडी हवाएं अभी इसी तरह और परेशान करेंगी। इसके बाद हल्का कोहरा बने रहने की संभावना जताई जा रही है। भारत और चीन के बीच पूर्वी लद्दाख में मई माह से सीमा विवाद लगातार जारी है। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय का कहना है कि राष्ट्रीय राजमार्ग जो राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए रणनीतिक महत्व रखते हैं, उन्हें 10 मीटर यानी 32 फीट से ज्यादा चौड़ा किया जाएगा। राजमार्ग मंत्रालय ने अपने दो साल पुराने उस परिपत्र को संशोधित किया है जिसमें ऐसी सड़कों की चौड़ाई 18 फीट तक सीमित कर दी गई थी। यह परिपत्र चार धाम सड़क चौड़ीकरण परियोजना के लिए विवाद का कारण बन गया था। संशोधन परिपत्र में मंत्रालय ने कहा है कि पहाड़ी और पर्वतीय क्षेत्र की वो सड़कें जो चीन की सीमा के लिए फीडर सड़कों के रूप में कार्य करती हैं या राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए सामरिक महत्व वाली हैं, उसकी चौड़ाई सात मीटर होनी चाहिए, जिसके दोनों ओर डेढ़ मीटर ढलान होगी। फिलहाल खास खबरों में इतना ही। नमस्कार।